नमस्कार मेरा नाम डॉक्टर संदीब कुमार जैन है और आज हम मनोविज्ञान विशय की कक्छा 12 के अध्याय चार मनोवैज्ञानिक विकार के भाग 2 का अध्याय करेंगे भाग 1 में हम अपसामान्यता तथा मनोवैज्ञानिक विकार के संप्रत्याय, मनोवैज्ञानिक विकारों का वर्गी करण, अपसामान्य वियोहार के अंतरनेहित कारक और अपसामान्य वियोहार के माडलों का अध्यान कर चुके हैं इस भाग में हम दुस्चिंता विकार, मनुग्रस्ती वाधिता तथा संबंधित विकार, अभीगात तथा दवाव कारक संबंधी विकार, कायक अभीलक्षन संबंधित विकार, और विक्षेदी विकार को समझने का प्रयास करेंगे चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं दुश्चिंता विकार की हम सभी को कभी न कभी दुश्चिंता होती है जैसे की परिक्षा के पहले या साक्षातकार से पहले या फिर नई नौकरी के पहले दिन ऐसा होना सामान्य बात है किसी को भी चिंता हो सकती है लेकिन अत्यधिक दुश्चिन्ता, अधिक समय तक दुश्चिन्ता और लगभग हर काम में दुश्चिन्ता हो रही हो जिसके कारण से दैनिक क्रिया कलापों में बाधा आ रही हो तब इसे हम दुश्चिन्ता मनोविकार के श्रणी में रख सकते हैं दुस्चिंता विकार भी कई प्रकार के होते हैं जैसे कि सामान्नीकृत दुस्चिंता विकार आतंक विकार या पैनिक डिसॉडर भी इसको कहते हैं दुर्भीती या असंगत भय विकार और वियोगज दुस्चिंता विकार इसके साथ साथ कुछ अन्य दुस्चिंता विकार भी हो सकते हैं जैसे की चैनात्मक गूंगापन या फिर बहरापन सबसे पहले हम सामानीकृत दुस्चिंता विकार की बात करते हैं इस विकार में लंबे समय तक चलने वाले आज पर्स्ट और ऐसे जिनका वर्नन ना किया जा सके तथा ती ब्रभय इनका अनुभाव हो सकता है किसी विशिस्ट वस्तू या किसी विशिस्ट व्यक्ती से जुड़े हुए नहीं होते हैं यह किसी भी वस्तू या किसी भी व्यक्ति से हो सकते हैं, किसी खास व्यक्ति से जुडाव नहीं होता है, भविश्य के प्रती एक आकुलता होती है, एक आशंका बनी रहती है, अत्यधिक सतर्कता प्रदर्शित करते हैं, वातावरण से खत्रे की उनको गंध आती है, ऐसा इनके पेशिये तनाव या वेचेनी भी वो प्रदर्शित कर सकते हैं। व्यक्ति स्पस्ट रूप से कमजोर और तनाव ग्रस्त देखता है। चलिए अब हम बात करते हैं आतंक विकार की। इस प्रकार की दुस्चिंता में कुछ आतंक के दौरे पड़ते हैं। व्यक्ति तीब्र दहसत का अनुभाव करता है। किसी विशिष्ट उद्धीपक से संबंदित विचार उत्पन होने पर तीब्र दुस्चिंता अपने उच्चतम इस्तर पर पहुंच जाती है। ऐसे विचार विना किसी पूर्वानुमान के घटित होते हैं। और जब यह सब घटित हो रहा होता है, तो कुछ खास तरह के नएदानिक लक्षण दिखाई देते हैं। जैसे कि सांस लेने में कमी, चक्कर से आना, दिल जोर जोर से धड़कना, ऐसा लगना कि दम घुटा जा रहा है। जी मिचलाना भी प्रदर्शित कर सकता है वेक्ति, चाती में दर्द महसूस हो सकता है। उसको डर लग सकता है कि कहीं मैं संकी ब्योहार न करने लगूं। उसको डर लगता है कि कहीं मैं इस्थितियों से अपना सारे तरह की स्थितियों से अपना नियंत्रण न खोदूंग। इस बात का भय लगता है। उसको मृत्यू भय लग सकता है। तो इस तरह की लक्षन हमें आतंक विकार में देखने मिल सकते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं दुर्भीति की इस विकार में व्यक्ति वस्तू व्यक्ति या इस्थितियों से आतार्किक भय महसूस करता है। दुर्भीतियां कई तरह की हो सकती हैं जैसे कि विसिस्ट दुर्भीति किसी खास तरह के उद्धीपक, किसी खास तरह की स्थिती से होती है जैसे कि कुछ लोगों को मुचाई का डर लगता है, कुछ लोगों को बंद जगे में डर लगता है, कुछ लोगों को मकडी से या काक्रोच से या छिपकली से डर लगता है, कुछ लोगों को कुछ और तरह के गंध है या किसी और तरह की बातों से डर लग सकता है, और यह भय कुछ लोगों को सामाजिक दुर्भीती होती है, सामाजिक असंगत होता है, ऐसे व्यक्ति हमेशा सामाजिक परिस्थिती से नई परिस्थिती से बचने का प्रयास करते हैं, कुछ लोग होते हैं जिनको पार्टी में जाना बिलकुल आसान काम लगता है लेकिन वो व्यक्ति जिसको सामाजिक दुर्भीती है उसको किसी शादी, विवाह या किसी तरह के समारोह या किसी सामाजिक इस्थिती में जाना लगभग लगभग दंड स्वरूप सा लगता है एक और दुर्भीती है जिसको विवृति वीती कहते हैं इस तरह की दुर्भीती में व्यक्ति घर से बाहर निकलने में उसे भय लगता है ऐसे व्यक्ति यात्रा नहीं कर पाते हैं यात्रा करने में भी उन्हें भहे लगता है, ऐसे व्यक्तियों को अपने रिष्टेदारों या मित्रों के पास जाने में भहे लगता है, आम तोर पर ये व्यक्ति अपने घर या अपने आसपास के वातावरन में ही रहना पसंद करते हैं, दुर्भीती के बाद एक और विशि व्यक्तियों से लगाव होता है, वो लगाव अपने भाई बहन से हो सकता है, माता पिता से हो सकता है, या पती पतनी को एक दूसरे से हो सकता है, तो जिन से लगाव है, उन से अलग होने के बारे में वो चिंतित रहते हैं, ऐसे व्यक्ति अकेले कमरे में जाने में भी इन्हें डर लगता है इनको नई परिस्थिती में जाने में डर लगता है ये अपने माता पिता या भाई बेहन के संरक्षण में रहना चाहते हैं अलगाओं से बचने के लिए कुछ गड़बड़ी कर देते हैं जब कभी इनसे कहा जाए कि तुम्हें अलग होके किसी और जगए जाना है तो ये कुछ ऐसी गड़बड़ी करेंगे या कुछ चिलाएंगे या ज़लाहट प्रदर्शित करेंगे यहां तक कि आत्मघाती ब्यावहार भी प्रदर्शित कर सकते हैं इसके बाद कुछ और चिंता विकार हैं कुछ खास परिस्थिती में चिंता के कारण मुँ से आबाज ही नहीं निकलती यह चिंता दुस चिंता के कारण से व्यक्ति कोई खास बातें सुन नहीं रहा है चैनात्मक होता है यह यह सारे इस्थितियों में नहीं होता है ऐसा नहीं होता है कि व्यक्ति पूर्ण रूप से बधिर हो गया है, उसे कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा है, कुछ खास चिंता वाली परिस्थितियों में वह सुन नहीं पाता है, या फिर बोल नहीं पाता है, चलिए चिंता विकृतियों के बाद, अब हम बात करते हैं, मनो जो की बार-बार हाथ धोते रहते हैं, या फिर ताला लगाने के बाद बार-बार जाकर जाच करते हैं, ठीक से लगाया या नहीं लगाया, यदि स्वक्षता का ख्याल रखते हुए हाथ धोये जा रहे हैं, या फिर सतर्कता वश ताले की दुबारा जाच कोई व्यक्ति कर रहा है और यह सीमित बार हो रहा है तो यह सामान है जब इस तरह के ब्योहार इस हद तक बढ़ जाएं कि व्यक्ति की सामान गतिविधियों पर असर पढ़ने लगे तो इसे हम मनोग्रस्ति वाधिता विकार की श्रणी में रखते हैं इस विकार में दो प्रारूप सम्मिलित हैं मनोग्रस्ति और वाधिता यह दो अलग अलग तरह के प्रारूप हैं मनोग्रस्ति प्रारूप और वाधिता प्रारूप मनोग्रस्ती के अवस्था में व्यक्ति किसी विशेश प्रकार के आतार्किक विचार के चिंतन को रोकने में असमर्थता महसूस करता है जैसे यह विचार के मेरे हाथ गंदे हैं या फिर मैंने ताला ठीक से नहीं लगाया है वस्थूओं को एक विशेश क्रम में ही सजा के रखना चाहिए व्यक्ति को अपने ये विचार अप्रिये भी लग सकते हैं और वह इनको रोक भी नहीं पाता है जिससे उसे दुश्चिंता होती है और फिर इस अप्रिये इस्तिती से बाहर निकलने के लिए वह कुछ ब्योहार करने के लिए बाध्य हो जाता है जैसे कि व्यक्ति को हाथ गंदे हैं यह मनोग्रस्ति है तो वह बार बार हाथ धोने की बाधिता प्रदर्शित करता है किसी व्यक्ति को पैसे गुम हो जाने का भय हो सकता है पैसे गुम हो जाने की मनोगरस्ती है तो वह बार-बार पैसे निकाल कर उनको गिनता है तो इस तरह से मनोगरस्ती और बाधिता ब्यावार साथ साथ घटित होते हैं अब हम बात करते हैं अभी घात तथा दवाव कारक विकारों की दवाव के संदर्व में अध्याई तीन में हम अध्यान कर चुके हैं कुछ दवाव इस्थितियों को विकार की श्रणी में रखा गया है इस श्रणी में पहला विकार है उत्तर अभी घातज दवाव विकार पोस्ट्रामेटिक स्ट्रेस डिसॉर्डर आपने देखा होगा कि कई बार भेंकर दवाव पून घटनाओं जैसे की प्राकृते कापदा, दंगा, आगजनी, वंबिस्पोट, युद्ध इन घटनाओं में फस चुके लोग, इन घटनाओं से गुजर चुके लोग, घटना गुजर जाने के बाद भी दवाव का अनुभाव करते रहते हैं, इसे उत्तर अभी घातज दवाव विकार कहा जाता है, इस विकार में व्यक्ति बार बार घटना का उसको स्वपनाता है, या फिर वह अती अवलोकन करता है, अपने आसपास की घटनाओं का वस्तूओं का अती अवलोकन करता है, उसकी एकागरता में कमी हो सकती है, उसकी संदेगों में शूनिता की स्थिती जैसे लक्षण वह प्रदर्शित कर सकता है, इसके अतिरिक्त समायोजन विकार और तीब्र दवाव विक को इस रणी में हम रख सकते हैं, चलिए अब हम बात करते हैं काएक अभी लक्षण संबंधी विकार, इस तरह के विकार में व्यक्ति शारीरिक बीमारी की अनुपस्थिती में बीमारी संबंधित लक्षण प्रदर्शित करता है, ऐसे शारीरिक लक्षण की जाच करने पर उनका कोई जैविक आधार नहीं मिलता मतलब व्यक्ति को लग सकता है कि उसके हाथ में लकवा लग गया है लेकिन डॉक्टर के दौरा जाच करने पर पता चलता है कि कोई उसका जैविक आधार नहीं है वास्तों में बीमारी शारीरिक है ही नहीं लेकिन उस शारीरिक बीमारी के लक्षण प्रकट हो रहे हैं कुछ बच्चों को लिखते समय अचानक से हाथ में जकडन का लक्षण प्रदर्शित होता है और वे लिखने में असमर्थ हो जाते हैं जब उनके हाथ की जांच की जाती है तो हाथ में कोई वास्तविक वीमारी नहीं पाई जाती है। और लिखने के अलावा बाकी और दूसरे काम वो हाथ से कर लेते हैं। इस तरह के कई विकार हैं जिन में जैविक कारण वीमारी की अनुपस्थिती में वीमारी के लक्षण उत्पन होते हैं। इन्हें समग्र रूप से कायक अभीलक्षण संबंधित विकार कहा जाता है। इनके तीन प्रकारों की हम बात करेंगे। कायक अभीलक्षण संबंधित विकार, बीमारी दुस्चिंता विकार और परिवर्तन विकार। सबसे पहले काएक अभी लक्षण संबंदित विकार। इस तरह के विकार में व्यक्ति लगातार गंभीर या फिर गैर गंभीर चिकित्सिय अवस्था के लक्षणों के बारे में शिकायत कर सकता है कि मुझको यह लक्षण है। अभी लक्षण से अत्यधिक जुड़े रहने की आदत उसमें देखी जा सकती है। स्वास्थ के बारे में लगातार वह चिंतित रहता है। लगातार डाक्टर के पास जाता रहता है। और इस सब के कारण से दैनिक जीवन में बाधा और दबाओ का अनुभव करता है। इस से ही मिलता जुलता एक विकार है बीमारी दुस्चिंता विकार। इस विकार में गंभीर बीमारी के हो जाने के बारे में लगातार चिंतन करते रहते हैं। इस तरह के व्यक्ति उन्हें लगता है कि कोई उनको गंभीर बीमारी हो गई है लगातार उन बीमारियों के बारे में चिंतित रहते हैं जिन बीमारियों का परिक्षण हो गया है या फिर परिक्षण नहीं हुआ है परिक्षण में उनको लगता है कि बीमारी निकली नहीं है परिक्षण शायद ठीक से नहीं हुआ है डाक्टर के आश्वासन देने पर वह कोई राहत अनुभाव नहीं करते हैं किसी और की बीमारी के बारे में सुनकर किसी ने कहा कि मुझे कैंसर हो गया तो वह अपने आपके लिए भी अपने अंधर भी कैंसर का खत्रा महसूस करने लगते हैं अपने अंदर वो लक्षणों को ढूणने लगते हैं और उनसे चिंतित होने लगते हैं कायक अभी लक्षण संबंधी विकार में व्यक्ति लक्षणों की शिकायत करता है जबकि बी इमारी से चिंतित रहता है। इस श्रणी का अगला विकार है परिवर्तन विकार। परिवर्तन विकार अपेक्छाकृत नया शब्द है। एतिहासिक रूप से इसे हिस्टीरिया कहा जाता रहा है। शरीर के मूल प्रकारियों में, कुछ में या फिर सब में छती हो सकती है, छती देख सकती है, छती का प्रदर्शन व्यक्ति कर सकता है, छती संबेदी इस्तर पर देखी जा सकती है कि उसको कुछ संबेदना नहीं हो रही है हाथ में, या पैर में, या फिर उसको श्रवन संबे नहीं हो रही है व्यक्ति को गती या अंग की क्रिया शीलिता में कमी जैसे लक्षण देख सकते हैं व्यक्ति को मिर्गी से मिलते जुलते कुछ दौरे भी देखे जा सकते हैं पक्षा घात बहरापन चलने में कठनाई जैसे लक्षण व्यक्ति प्रदर्शित करता है दवाव पूर्ण अनुभव के बाद अचानक से ये लक्षण घटित होते हैं एतिहासिक रूप में हम देखें तो विश्युद्ध के दौरान ऐसे कई सैनिक जो मानसिक दौंद का शिकार थे उनको हाथ में लक्षण लग गया था ये वो सैनिक थे जो अपने सत्रू पर गोली नहीं दागना चाह रहे थे लेकिन उन्हें तो लड़ने का आदेश था तो मनो दौंद के कारण से उनके हाथ में लक्षण लग गया व्यक्ति प्रदर्शित कर सकता है चली अब हम बात करते हैं विच्छेदी विकारों की विच्छेदी विकार कई तरह के हैं सबसे पहला है विच्छेदी स्मृति लोप इसमें स्मृति लोप चैनात्मक हो सकता है कुछ खास तरह की स्मृतियां कुछ खास घटनाएं इनके वारे में व्यक्ति भूल सकता है और स्मृति लोप के कोई ज्यात आंगे कारण जैसे की सर में चोट लगना या फिर कोई दवा का रियक्शन होना ऐसा कोई भी कारण उपस्थित नहीं होता है पस कुछ खास तरह की स्मृतियां उनका लोप हो जाता है कुछ व्यक्तियों को अ घटनाओं या वस्थूओं संबन्धी स्मरती नहीं रहती है किन्तु बाकी सब और दूसरी बाते उन्हें याद रहती है विच्छे दी पहचान विकार, इसको वहू व्यक्तित भी कहा जाता है, इस विकार में व्यक्ति दो या दो से अधिक व्यक्तित प्रदर्शित कर सकता है, कुछ मूवीज में, कुछ फिल्मों में भी आपने देखा होगा, कि वहू व्यक्तित को प्रदर्शित किया गया है, ए व्यक्ती अपने परिवर्थित रूपों से परिचित भी हो सकता है, और वह अनजान भी हो सकता है. वहुदा विच्छेदी विकार बालकाल के किसी अभी घाजत अनुभाव से संबंदित होते हैं. इसके बाद व्यक्तित लोप और स्वा अनुभूती लोप विकार है. यह विकार एक स्वपन जैसी अवस्था है इसमें व्यक्ति को स्वा और वास्तिक्ता से प्रथक होने की अनुभूती होती है व्यक्टित लोप विकार में आत्म प्रतेक्षी करण में परिवर्तन हो जाता है और वहाँ वास्तिक्ता से कटने लगता है उसको वास्तिक्ता का ठीक ठीक आभास नहीं रहता है तो इस तरह से हमने दुश्चिंता विकार को समझा जिसके अंतरगत हमने सामानी कृत दुश्चिंता विकार आतंक विकार और दुर्भीती विकारों को जाना हमने मनोग्रस्ती वाधिता विकार पर चर्चा की उनको समझा अभी घात तथा दवाव कारक विकार के बारे में जाना जिसके अंतरगत हमने Post Traumatic Stress Disorder उत्तर अभी घाजत दवाव विकार को समझा कायक अभी लक्षण विकारों को जाना और विच्छेदी विकारों को जाना अगले भाग में हम अन्य मनोव विकारों के बारे में चर्चा करेंगे धन्यवाद अन्यवाद